देश के रियल इस्टेट सेक्टर को फेस्टिव सीजन से बड़ा सहरा मिला है। सरकार भी Housing for All का मिशन पूरा करने के लिए सस्ते घरों को बढ़ावा देने लगी है। विदेशी निवेशकों को लुभाने के लिए भी अफोड़िवल हाउसिंग सेग्मेंट के आकार की मिसाल दी जाती है। लेकिन ये आकार भारत के अतहा बाजार के दम पर ही फलफूल रहा है। इस बाजार को अफोड़िवल हाउसिंग तक लाने के लिए अब राजियों को स्टैम ड्यूटी घटाने की जरूरत है। जानकारों का भी मानना है कि इससे बिक्री बढ़ेगी और ये सेग्मेंट देश के रियल इस्टेट सेक्टर को सफलता की नई मंजिल तक पहुँचा देगा डेवलपर्स वैसे सरकार की अफोड़ेबल हाउसिंग स्कीम से संतुष्ट हैं और ब्याजदरों में आई कमी भी उनका उसा बढ़ा रही है किसी भी शहर के विकास में अफोड़ेबल हाउसिंग का सबसे बड़ा योगदान रहता है जैसे कि हमारे प्रधान मंत्री मोदी जी ने हाउसिंग फॉर ओल 2022 का मिशन रखा है जिसमें सरकार को एक करोड़ लोगों को निर्धारी समय से पहले घर देना है इसी मिशन का सम्मान करते हुए हम भी भागी दरी ले दे हैं यानि अगर फिलहाल ही ये स्कीम जल्वा दिखा रही है तो फिर इस टाम ड्यूटी कम होने पर तो ये जादू चला सकती है